आम तोर पर मन की बात उसमें मैं कई विश्यों को लेकर के आता हूँ लेकिन आज देश और दुनिया के मन में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात है कोरोना वैश्विक महामारी से आया हुआ ये भहेंकर संकट ऐसे में मैं और कुछ बाते करू वो उचित नहीं होगा लेकिन सबसे पहले मैं सभी देश वासियों से शमा मांगता हूँ और मेरी आत्मा कहती है का आप मुझे जरूर शमा करेंगे क्योंकि कुछ ऐसे निर्णे लेने पड़े हैं जिसकी विज़र से आपको कई तरह की कठिनाईया उठानी पड़ रही हैं खास करके मेरे गरीब भा कई बहनों को देखता हूँ तो जुरूर लगता है कि उनको लगता होगा कि ऐसा कैसा प्रधानमंत्री है हमें इस मुसीबत में डाल दिया उनसे भी में विशेस रुपज़ेक्शमा मांगता हूँ हो सकता है बहुत से लोग मुझसे नाराज भी होंगे कि ऐसे कैसे सब को घ लड़ाई के लिए ये कदम उठाएज बिना कोई रास्ता नहीं था करना के खिलाब लड़ाई जीवन और मृत्य के बीच की लड़ाई है और इस लड़ाई में हमें जीतना है और इसी लिए ये कठोर कदम उठाने बहुत आवशक थे किसी का मन नहीं करता है ऐसे कदमों के लेकिन दुनिया के हाराद देखने के बारे लगता है कि यही एक रास्ता बचवा है आपको आपके परिवार को सुरक्षित रखना है मैं फिर एक बार आपको जो भी असुविदा हुई हैं कठनाई हुई हैं इसके लिए छमा वागता हूँ साथियों हमारी यहां कहा गया है एवम एव विकारह अपीतरुणह साध्यते सुखम यानि बीमारी और उसके प्रकोप से शुरुवात में ही निपटना चाहिए बाद में रोग असाध्य हो जाते हैं तब इलाज भी मुश्किल हो जाता है और आज पुरा हिंदुस्तान हर हिंदुस्तानी यही कर रहा है भाईयों, बहनों, माताओं, वजुर्गों कोरोना वाइरस ने दुनिया को कैद कर दिया है यह ज्यान, विज्यान, गरीब, संपन, कमजोर, ताकतवर हर किसी को चुनोती गे रहा है यह ना तो राष्की सिमाओं में बना है, नहीं यह कोई छेत्र देखता है और नहीं कोई मौसम यह वाईरस इनसान को मारने पर उसे समाप्त करने की जीद उठा कर बैठा है और इसलिए सभी लोगों को पूरी मानव जाती को इस वाईरस के खत्म करने के लिए एक जुठ होकर संकल्प लेना ही होगा कुछ लोगों को लगता है कि वो लॉकडाउन का पालन कर रहे हैं, तो ऐसा करके वो मानव जैसे दूसरों के मदद कर रहे हैं अरे भाई, ये भ्रह्म पालना सही नहीं है, ये लोगडाउन आपके खुद के बचने के लिए है, आपको अपने को बचाना है, अपने परिवार को बचाना है अभी आपको आने वाले कई दिनों तक इसी तरह धैर्य दिखाना ही है, लक्ष्मन डेखा का पालन करना ही है साथियों, मैं ये भी जानता हूँ कि कोई कानुन नहीं तोड़ना चाहता, नियम नहीं तोड़ना चाहता लेकिन कुछ लोग ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि अब भी वो स्थीती की गंबीरता को नहीं समझ रहे हैं ऐसे लोगों को यही कहूंगा कि लोकडाउन का नियम तोड़ेंगे, तो कुरोना वायरस से बचना मुश्किल हो जाएगा दुनिया भर में बहुत से लोगों को कुछ इसी तरह की खुश फ़हमी थी, आज यह सब पच्ता रहे हैं साथियों, हमारे यहां कहा गया है आरोग्यम परंभाग्यम, स्वास्थम सरवार्त साधनम, यानि आरोग्य ही सबसे बड़ा भाग्य है दुनिया में सभी सुख का साधन, स्वास्त ही है, ऐसे में नियम तोड़ने वाले अपने जीवन के साथ बहुत बड़ा खिलवार कर रहे हैं चात्यों, इस लड़ाई के अनेको योद्धा ऐसे हैं, जो गरों में नहीं, गरों के बाहर रहकर कोरोना वाइरस का मुकाबला कर रहे हैं जो हमारे फ्रंट लाइन सोर्जर्स हैं, खास करके हमारी नर्सिस बहने हैं, नर्सिस का काम करने वाले भाई हैं, डॉक्टर हैं, परड़ा मेडिक कर स्टाफ हैं, ऐसे साथ ही जो कोरोना को पराजित कर चुके हैं, आज हमें उन से प्रेणा ले ली हैं बीते दिनों में मैंने ऐसे कुछ लोगों से फोन पर मात किये हैं, उनका उत्सा भी बढ़ाया है और उनसे बाते करके मेरा भी उत्सा बढ़ा है, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा है, मेरा बहुत मन था, इसलिए इस बार मन की बात मैं ऐसे साथ हो के अनुखो, उनसे हुई बातचीत उसमें से कुछ बाते आपसे साजा करूं सबसे पहले हमारे साथ जुड़ेंगे स्री राम गंपा तेजा जी वैसे तो आईटी प्रोफेशनल है आईए उनके अनुभव सुनते हैं येस राम नमस्ते जी आराम नमस्ते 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 मैंने सुना कि आप कुरोना वाइरस के इस गंबीज संकड से बाहर निकले हैं जरूर मैं आपसे कुछ बात करना चाहता था बताइए आप इस सारे संकड से निकले हैं तो अपना अनुभव में सुनना चाहता था मैं इटी सेक्टर के एंपलॉई हूँ काम के वज़े से दुबाई गया था मैं तब गांधी ऑस्पिटल गौर्न्मेंट ऑस्पिटल हाइदरबाद में वहाँ पर एड्मिस किये थे मुझे और उसके बाद सवदर दिन के बाद ठीक हो गया तो तो तोड़ा धराम ना था यह सब यह जब आपको संक्रमन का पता चला और यह उसके पहले पता तो होगा कि वा कर रहा था मैं कि हो गया इसा कैसे हुआ था क्योंकि इंडिया में किसी को दो तीन लोग को आया था तब तो कुछ नहीं पता तो उसके बारे में अश्पिटल में जब एड्मिट के थे मुझे क्वारिंटीन में रखे थे तब तो पहले दो तीन दिन तो फूरा ऐसे ही चला रहते थे दिन में दो तीन बार डॉक्टर बात करते थे नजब भी बात करते थे तो पहले जब धर था लेकिन उसके बाद ऐसे लगा कि हाँ इतने अच्छे लोगे के साथ हूँ उनको पता है क्या करना है और गेट बेटर ऐसे लगा था परिवार के लोगों की मरस्तिती क् जब मैं हॉस्पिटल में एड्मिट हुआ था पहले तो सब बहुत स्ट्रेस में थे ज़्यादा एटेंशन हो सब था लेकिन हाँ सबसे पहले तो उनका भी टेस्ट किये थे सबका नेगिटिव आ गया था वो सबसे बड़ा ब्लेसिंग है हमारे लिए हमारे फैमिली के परिवार के लिए तो पहले उसके बार में जब पता चला तब तो में कौरेंटीन दीता लेकिन के बाद डॉक्टर्स ने बताया थे कि और छोज़ा दिन गर पे रहना है और अपने रूम में रहना और सेल्फ को और हॉस को और रखने के लिए बोले तो आने के बाद भी मैं अपने गर में यूँ अब मेरे रूम में रहता हूं ज्यादा तक मास्क रखे रहता हूं दिन बर जो जब बाहर काने के लिए कुछ होगा हैंड वाशिंग हो सब इंपोर्टेंट है चलिए राम आप स्वस्त होकर के आये हैं आपको और आपके परिवार को मेरी बहुत शु सब्सक्राइब करने से कैसे बच सकते हैं वह भी बड़े आराम से लोगों तक पहुंच जाएगा हां जी ऐसा है कि बाहर आते हैं देख रहा हूं सब क्वारेंटीन मतलब जेल में जाने के ज़रे से जो सुचने हैं वह ऐसा नहीं है सब को पता होनी चाहिए कि गवर्मेंट क्वारेंटीन उनके लिए उनके परवार के लिए यह तो उसके बारे में ज्यादा तक लोग को बोलना चाहिए कि टेस्ट कर वाओ क्वारेंटीन मतलब ड़ना मस्ट वह स्टिगमा नहीं होने चाहिए उसके उपर चलिए राम बहुत पाश्चुब काम ना है आपको थैंक साथियों जैसा कि राम ने बताया कि उन्होंने हर उस निर्देश का पालन किया जो इनको कोरोना की आश्रंका होने के बाद डॉक्टरों ने दिये इसी का परणाम है कि आज वो स्फस्थ होकर सामान्य जीवन जी रहे हैं हमारे साथ ऐसे ही एक और साथी जुड़े हैं जिन उन्होंने कोरोना को पराजित किया है और उनका तो पूरा परिवार इस संकट में फस गया था नौजवान बेटा भी फस गया था आईए आगरा के शिमान अशोक कपूर के साथ हम बात करते हैं अशोक जी नमस्ते नमस्कार जी मेरा सभाग्य आजिए आप से बात हो रही है मैंने फोन इसलिए किया क्योंकि आपका पूरा परिवार इस संकट में फसा था तो मैं जुरूर जानना चाहूंगा कि आपको यह समस्या यह संकरमन का पता कैसे चला क्या हुआ अस्पताल में क्या हुआ ताकि मैं आपकी बात सून करके अगर कोई चीजे देश को बताने ज बेटे हैं यह इतली गेते वहां पर फेर था शूस का हम यह चुते का काम करते हैं जी फैक्टिया मैनुफेक्शिंग का तो वहां गेते इतली फेर पर जब यह वापिस आए ना तो हमारा दाबाद भी गया था वह दिली रहते हैं तो उनको थोड़ी प्राबलों होई तो व आप टेस्ट कराएं तो दोड़ों बेचे चलें जाएं तेस्क कराने यहीं अग्रा जिस्टिक होस्पीटल बेटे लों ने इनको बोला का आप अपने परवार को भी बुला ले कोई को असी बात अगो अल्टिवेशली क्या हुआ यह वह हम सब गए तो नेक्स दे उन्हां आपके छे जने जो है मेरे दोनों बेटे मैं मेरी वाइफ बैद अब सब 73 यार ओल हूँ मेरी वाइफ और मेरे बेटे की वाइफ और मेरा ग्रेंट संध वो 16 साल का है तो हम छे का उन्होंने पोजिटिव बताया तो आपको दिल्ली ले जागा है जी हम सर दरे नहीं हमने ठ कोई चार्ज नहीं किया इनकी बड़ी बहरबानी है आगरे के डॉक्तर की अदिस्टेशन की अप्तुरा अप्तुरा अब्स अब्स आया अग्या आप यह अब्स तीट था था थे बैट के चैसे एज उसर बैट के आपे हमको नहने दो आपूलेंस देजी संग में दॉक्तर हम छे को उन्होंने अलग लग लग रूम दिया अच्छे रूम ते सब कुष्टा तो सर अंपर 14 दिन वह होस्पिटल में अकेले रहते थे और डाक्टरों का जहां तक बात है बहुत्स योग राजी बड़ा अच्छा हमको लोने ठीट किया चाह स्टाफ हो वह एक्शल वह लेकिन जब इतना बड़ा संकट परिवार के सब को आ गया और 16 साल के बच्चे तक पहुंच गया पेपर था सर आज सीएशी के पेपर थे ना तो उसका पेपर सा अमने देखी जाएगे बात में यह तो जिद्धिगी रही है तो सब पेपर हो जाएगे बस चाही बात है चली आपका अनुभव इसमें काम आया पूरे परिवार को विश्वाद भी दिलाए हिमबत भी दिला हैं उन्होंने बहुत अच्छा वारे साथ किया और स्टाफ नर्से जो थी उन्होंने पूरा हमको सहोग दिया है चलिए मेरी आपको और आपके पूरे परिवार को बहुत-बहुत शुकामना है थैंकियो जी धन्यवाज रगाम अपने तरीके से आगरा में करिए भुखा है तो उसको खाना खिलाए गरीपी जिंता किजिए और नियमों का पानन करें लोगों को समझाइए कि आपका पूरिवार इस बिमारी में फसा था लेकिन आपने नियमों का पानन करके अपने परिवार को बचाए है सब लोग अगरे नियमों का पालन करें तो देश बच जाएगा हमने सार कि हमने अवला वीडियो बगारा ही बना के ना चैनल में दिया है अच्छा इसलिए कि लोगों में अवेर्नेस रहे और चैनल वालों ने दिखाया दिया है हां सोचल मीडिया में बहुत पॉपुलर करना चाहिए है जी जी और हमने अपनी कलोनी में जाम रहते हैं सबको हमने कह दिया देखो जी हम आगे हैं तो डरें नहीं कोई प्रॉब्लम है जाके टेस्ट कराएं और जो लोग अबारे संग जो दिले होंगे या जो सब टेस्ट डरें बिना समय पर सही कदम उठाना समय पर डॉक्टरों से संपर करना और उचीत सावधानी रखते हुए इस महामारी को हम पराजित कर सकते हैं साथियों हम मेडिकल स्थर पर इस महामारी से कैसे निपट रहे हैं इसके अनुहोव जानने के लिए मैंने कुछ डॉक्टरों से बात की जो इस लड़ाई में पहली पंक्ती में मोर्चा समाले हुए हैं रोज मरा की उनकी गतिविदी इनी पेसेंटों के साथ पढ़ती हैं आईए हमारे साथ दिल्ली से डॉक्टर नितिश गुपता जुड़े हैं नमस्ते डॉक्टर नमस्ते नितिश जी आप तो बिलकुल मोर्चे पर डटे हुए हो तो मैं जानना चाहता हूं कि अस्पतालों में बाकी आपके साथियों का मूर कैसा है क्या है जरा आपको तो इलाज के साथ साथ मरीज की कांसिलिंग भी करनी पड़ती होगी अगले 14 दिन में आप ठीक होंगे आप घर जाएंगे बिलकुल तो हम अभी तक ऐसे 16 मरीजों को घर बेच चुके हैं जब बात करते हैं तो overall क्या आता है आपके सामने जब डरे हुए लोग है तो उनकी चिंता क्या सताती है उनको यह लगता है कि आगे क्या होगा अब क्या होगा यह तो बिलकुल एकदम जैसा वो बाहर की दुनिया में देखते हैं कि बाद लोग इतने एक्पायर हो रहे हैं तो हमारे साथ भी ऐसा ही होगा पर हम उनको समझाते हैं कि आपसी कौन सी दिक्कत किस दिन ठीक होगी आपका केस बहुत माइल्ड वाला है नॉर्मल सर्थी जुकाम वाला जो केस होता है वैसा ही है तो जैसे वो ठीक हो जाता है पांक साथ दिन में आप भी ठीक हो जाएंगे फिर हम आपके टेस्ट करेंगे जब वो नेगेटिव आएंगे तब आपको घर बेश सकते हैं और हम इसलिए उनकी बार बार हज दो तीन चार गंटे में उनके पास जाते हैं हैं मिलते हैं उनके पूछते हैं उनको सवहलियत होती है पूरे दिन में तो ही उनको अच्छा लगता है उनका आत्मविश्वात बन जाता है शुरू में तो डर जाते हैं शुरू में डर जाते हैं बट जब हम समझाते हैं तो दूसरे तीसरे दिन तक जब वो खुद ठीक होने लगते हैं तो उने भी लगता है हम ठीक हो सकते हैं लेकिन सबी डॉक्टरों को लगता है कि जीवन का सबसे बड़ा सेवा का काम उनके जिम्में आया है ये भाव बनता है सबको? हाँ जी सर बिल्कुल बनता है हम अपने टीम को बिल्कुल प्रोथाइब करके रखते हैं कि ड़ने वाली कोई बात नहीं है कोई ऐसी चीज नहीं है अगर हम पूरी प्रिकॉशन लेंगे मरीश को अच्छे से प्रिकॉशन समझाएंगे कि आपको ऐसे करना है तो सब चीज़े ठीक रहेंगे चलिए डॉक्टर आपके यहां तो बहुत बड़ी मातरा में पेशन भी आते हैं और आप बिल्कुल जी जान से लगे हैं आपसे बात करके अच्छा लगा मैं आपके साथ हूँ लड़ाई लड़ते रहे हैं आपका अशिरवाद रहे हैं यही हम चाहते हैं बहुत सुब कामना है वही है थैंक यू नितेश जी आपको बहुत बहुत साधु हुआद आप जैसे लोगों के प्रयासों से भारत करोना के खिलाब लड़ाई में अवश्य विजय होगा मेरा आप से आग्रह हैं कि आप अपना ध्यान रखे अपने साथियों का ध्यान रखे अपने परिवार का ध्यान रखे दुनिया का अनुभव बताता है कि इस बिमारी से संकर्मित होने वाले वेक्तियों की संक्या अचानक बढ़ती है अचानक होने वाली इस वृद्धी की वजह से विदेशों में हमने अच्छी से अच्छी स्वास्त सेवा को जवाब देते हुई देखा है भारत में इस्थिती ना आये इसके लिए ही हमें निरंतर प्रयास करना है एक और डॉक्टर हमारे साथ पूने से जुड़ रहे हैं सिमान डॉक्टर बोर से नमस्ते डॉक्टर आप तो बिलकुल एक जनसेवा प्रभु सेवा के मिजाद से काम में लगे हैं तो मैं आज आप से कुछ बाते करना चाहता हूं जो देश वाच्छों के लिए आपके संदेश चाहिए एक तो अनेक लोगों के मन में प्रशन है कि कब डॉक्टर से संपर करना है और कब उनको कॉरोना का टेस्ट कराना है एक डॉक्टर के नाते और आप तो पूरी तरह आ और हमारे पूना मुंसिकल कॉर्परेशन होस्पिटल है नाइडव होस्पिटल करके वहां पे जैनेवरी 2020 से स्क्रीनिंग सेंटर चालो हो गया है वहां पे आज तक 16 कोवीड-19 पॉजिटिव केसे निकलिया है उसमें से हमने ट्रिक्मेंग देखे उनको कॉरंटें करके एस और होते हुए भी यहां पे जो प्रफिटिव एक रिक वरी आट अट अप दी करोना वायरु और अभी यहां पे जो टैंपल साइज पो वैसे छोटा है सर्टिंग केसी है लेकिन अईसा मालूब हो रहा है यह जो पॉपुलिशन भी अफेक्ट हो और यह जो डिसीज है वो स्यादा सीरियस नहीं है सर्टिंग वो माल यह ए टीर्म और वो पेशन लोग काथी अच्छी हो रहा है अर अभी जो लोग बाखी है वहां पे वहां है उसमें क्या समझाते हैं आप गर में रहने के लिए क्या क्या समझाते हैं आप एक तो अगर वोम में भी रहे करना है और बार बार हाथ करना है अगर हमस्तार आपको पास लिए अपना सादा कर आपको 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 को करना के करना है जमीन पे ना गिरने के वज़े से अगर हाथ लग जाता है तो किसी को फैलना पॉसिबल नहीं होगा यह समझा रहे हैं सर दूसरी बात समझा रहे हैं कि they are supposed to be there as a home quarantine they are not supposed to go out of the home अभी तो lockdown हो गया है in fact during this particular situation they are supposed to be locked down but they are supposed to be home quarantine also properly for minimum period of 14 days के लिए आप कॉरेंटेन उनको सुचीत कर रहे हैं संदेश दे रहे हैं चलिए डॉक्टर आपनों बहुत अच्छी सेवा कर रहे हो और समर्पन भाव से कर रहे हो और आपकी पूरी टीम लगी है मुझे विश्वास है कि हमारे जितने भी पेसंस आये हैं सब सुरक्षित हो करके अपने घर जाएंगे और देश में भी हम इस लड़ाई में जीतेंगे आप सबके लोगों की मदद से और हमें विश्वास है हम जीतेंगे ये लड़ाई जीत जाएंगे बहुत बात सुप्ताम ना है डॉक्टर आपको धन्यवाद डॉक्टर साथ्यों हमारी ये तमाम साथी आपको पुरे देश को इस संकट से बाहर निकालने में जूटे हैं ये जो बाते हमें बताते हैं उन्हें हमें सुनना ही नहीं है बलके अपने जीवन में उतारना भी है आज जब मैं डॉक्टरों का त्याग तपस्या समर्पन देख रहा हूं तो मुझे आचारिय चरक की कही हुई बात याद आती है आचारिय चरक ने डॉक्टरों के लिए बहुत सटिक बात कही है और वाज हमारे डॉक्टरों की जीवन में हम देख रहे हैं आचारिय चरक न ना आत्मार्थम न अपिकरमार्थम अतभूत दयाम प्रति वर्तते यत चिकित्सायाम सर्वम इति वर्तते यानि धन और किसी खास कामना को लेकर नहीं बलकि मरीज की सेवा के लिए दयाभाव रखकर कारे करता है वो सर्व स्रेष्ट चिकित्सक होता है साथियो मानवता से भरी हुई हर नर्ष को आज मैं नमन करता हूँ आप सभी जिस सेवाभाव के साथ कारे करते हैं वो अतुलनिया है ये भी सैयोग है कि इस वर्ष यानि 2020 को पुरावीश इंटरनेशनल येर आफ दे नर्ष एंड मिडवाइफ के तौर पर मना रहा है इसका समन्द 200 वर्ष पुर्व 1820 में जन्म लेने वाली फ्लोरेंस नाइटिंगेल से जुड़ा हुआ है जिनोंने मानव सेवा को नर्षिंग को एक नई पहचान दी एक नई उचाई पर पहुँचाया दुनिया की हर नर्ष के सेवा भाव को समर्पित ये वर्ष निश्चित तौर पर पूरे नर्षिंग समुदाय के लिए बहुत बड़ी परीशा की घड़ी बन करके आया है मुझे विश्वास है कि आप सभी इस इमतहान में नसिव सफल होगी बलकि अनेकों जीवन भी बचाएगी आप जैसे तमाम साथियों के होसले और जज़वे के कारण ही इतनी बड़ी लड़ाई हम लड़ पा रहे हैं आप जैसे साथी चाहे वो डॉक्टर हो, नर्स हो, परामेडिकल, आशा, एनम कारकरता, सभाई कर्मचारी हो आपके स्वास के भी देश को भाव चिंता है इसी को देखते हुए ऐसे करीब 20 लाग साथियों के लिए 50 लाग रुपिये तक के स्वास्त बीमा की गोश्टा सरकाने की है ताकि आप इस लड़ाई में और अधिक आत्मविश्वास के साथ देश का नेत्रूत्व कर सके हैं मेरे पहरे देश वास्यों करोना वाइरस के खिलाब इस जंग में हमारे आस पास ऐसे अनेक लोग हैं जो समाज के रियल हीरो है और इस परिस्तिती में भी सबसे आगे खड़े हैं मुझे नरेद्र मोदी एप पर नमो एप पर बैंगलूरू के निरंजन सुधाकर हवाले जी ने लिखा है कि ऐसे लोग डेली लाइफ हीरोज है ये बात सही भी है ये वो लोग है जिन की वज़े से हमारी रोजमरा की जिन्दगी आसानी से चलती रहती है आप कलपना करिए कि एक दिन अपके घरों में नल में आने वाला पानी बंद हो जाए या फिर आपके घर की बिजली अचाना कट जाए तब ये डेली लाइफ हीरोज ही होते हैं जो हमारी दिक्कतों को दूर करते हैं जरह आप अपने पडोस में मोजूद छोटी परचुन की दुकान के बारे में सोचिए आज के इस कठीन समय में वो दुकानदार भी जोगिम उठा रहा है आखिर किसलिए इसलिए ना कि आपको जरुरत का सामान मिलने में कोई परेशानी ना हो ठिक इसी प्रकार उन के अपने काम में डटे हैं ताकि देश भर में आवशक वस्तुओं की सप्लाई चेन में कोई रुकावट ना आए हैं आपने देखा होगा बैंकिंग सेवाओं को सरकार ने चालू रखा है और बैंकिंग सेक्तर के हमारे लोग पूरे लगन से पूरे मन से इस लड़ाय का न जितना धन्यवाद करे उतना कम है बड़ी संक्या में हमारे साथ ही एकॉमर्स से जुड़ी कंपनियों में डिलेवरी परसन के रुप में कार कर रहे हैं ये लोग इस कठिन दोर में भी ग्रॉसरीज की डिलेवरी देने में लगे हुए हैं जरा सोचिए कि आप लॉकडाउन के समय भी जो टीवी देख पा रहे हैं गर में रहते हुए जिस फोन और इंटरनेट का इस्तमाल कर रहे हैं उन सब को सुचारू रखने के लिए कोई ने कोई अपनी जिंदगी खपा रहा है इस दोरान आप में से अधिकाउंस लोग जो डिजिटल पेमेंट आसानी से कर प भाले हुए हैं आज सभी देशवास्यों की तरफ से मैं उन सभी लोगों के प्रती आभार प्रगड करता हूं और उनसे अनूरवत करता हूं कि वे अपने लिए भी हर तरह के सेफ्टी प्रेकॉशन्स लें अपना भी ख्याल रखें अपने परिवार जनों का भी ख्याल गया है उनके साथ कुछ लोग बुरा वरताव कर रहे हैं ऐसी वाते सुनकर मुझे अत्यनत पिड़ा हुई है यह बहुत दुर्भागे पूर्ण है हमें यह समझना होगा कि मौजुदा हालात में अभी एक दुसरे से सिर्फ सोशल डिस्टन्स बना कर रखना है नकी इमोश इसे लोग कोई अपरादी नहीं है बलकि वायरस के संभवित पीडिद भर है इन लोगों ने दूसरों को संक्रमन से बचाने के लिए खुद को अलग किया है और क्वारंटाइन में रहे हैं कई जगह पर लोगों ने अपनी जिम्मेदारियों को गंवितार से लिया है यहां तक कि वायरस के कोई लक्षन नहीं दिखने पर भी उन्होंने खुद को कॉरूंटाइन किया ऐसा उन्होंने इसलिए किया क्योंकि वे विदेश से लोट करके आये हैं और दोहरी सावधानी वरत रहे हैं वे यह सुनिश्चित करना चाहते हैं कि किसी भी सुरत में कोई दू से भी जायद नहीं है बलकि उनके साथ सहनुभूती पूरवक सहयोग करने की आवशक्ता है कोरोना वायरस से लड़ने का सबसे कारगर तरीका सोशल डिस्टंसिंग है लेकिन हमें ये समझना होगा कि सोशल डिस्टंसिंग का मतलब सोशल इंट्रेक्शन को खतम करना नहीं ह वास्तों में ये समय अपने सभी पुराने सामाजी की रिस्तों में नई जान फुकने का है उन रिस्तों को तरो ताजा करने का है एक प्रकार से ये समय हमें यह भी बताता है कि सोशल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और एमोशनल डिस्टंस गटाओ मैं फिर कहता हूँ सोचियल डिस्टंसिंग बढ़ाओ और इमोशनल डिस्टंस घटाओ कोटा से येश्वर्धन ने नरेन बोदी एप पर लिखा है कि वे लॉकडाउन में फैमिली बॉंडिंग को मजबूत कर रहे हैं बच्चों के साथ बॉर्ड गेम्स और क्रिकेट खेल रहे हैं किचेन में नई नई डिसेज बना रहे हैं जबलपूर की निरुपमा हरसेई जी नरेन बोदी एप पर लिखती हैं कि उन्हें पहली बार रजाई बनाने के अपने शौक को पुरा करने का मोका मिला है यही नहीं वो इसके साथ ही बागवानी का शौक भी पुरा कर रही हैं वहीं राईपूर के परिक्षित गुरु गाम के आर्यमन और जार्खन के सुरिजी का पोस्ट पढ़ने को मिला जिसमें उन्होंने अपने स्कूल के दोस्तों के यी री यूनियन करने की चर्चा की है उनका ये आईडिया काफी रोचक है हो सकता है कि आपको भी दसकों से अपने स्कूल कॉलेज के दोस्तों से बाचित करने का मोका न मिला हो आप भी इस आइडिया को आजमा कर देखिए भूमनेश्वर के प्रत्युस और कोलकत्ता की वसूधा मैं ने बताया कि वे आजकल उन किताबों को पढ़ रहे हैं जीने अब तक पढ़ नहीं पाये थे सोशल मीडिया में ही मैंने देखा कि कुछ लोगों ने वर्षों से घर में पड़े तबला, वीर्णा जैसे मुजिकल इंस्टुमेंन को निकाल कर रियाज करना शुरू कर दिया है आप भी ऐसा कर सकते हैं इससे आपको संगीत का आनन तो मिलेगा ही पुरानी आदय भी ताजा हो उठेगी यानि मुश्किल की इस घड़ी में आपको मुश्किल से एक ऐसा पल मिला है जिसमें आपको न केवल अपने आप से जुडने का मोका मिलेगा बल्कि आप अपने पैसन से भी जुड़ पाएंगे आपको अपने पुराने दोस्तों और परिवार के साथ भी जुडने का पूरा आउसर मिलेगा नमो एप पर मुझे रूड की से सर्शी जी ने पूछा है कि लोगडाउन के इस समय में मैं अपनी फिट्रेश के लिए क्या करता हूँ इन परिस्तितियों में नवरात्री का उपास कैसे रखता हूँ मैं आपको बता दू मैंने आपको बाहर निकलने के लिए मना किया है लेकिन आपको अपने बीतर जौकने के लिए अवसर भी दिया है ये मोका है बाहर मत निकलो लेकिन अपने अंदर प्रवेश करो अपने आपको जानने का प्रयास करो जहां तक नवरात्री के उपास की बात है ये मेरी और शक्ति के भक्ति के बीच का विशय है जहां तक फिटनेस की बात है मुझे लगता है कि बात लंबी हो जाएगी तो मैं ऐसा करता हूँ कि मैं सोशल मीडिया में मैं क्या करता हूँ उसके विशे में कुछ वीडियो अपलोड करूँगा नरेदर मोधी एप पर आप जुरूर उस वीडियो को देखेंगे जो मैं करता हूँ संबवत हो उसमें से कुछ बाते आपके काम आ जाए लेकिन एक बात समझ लीजिए कि मैं फिटनेस एक्षपर्ट नहीं हूँ और नही मैं योगा टीचर हूँ मैं सिरफ प्रैक्टिशनर हूँ हाँ जरूर मानता हूँ कि योग के कुछ आसनों से मुझे बहुत लाव हुआ है लोकडाउन के दौरान आपको भी हो सकता है ये बाते कुछ काम आ जाए साथियो करूना के खिलाब ये युद्ध अभुतपुर्व भी है और चुनवति पुर्ण भी इसलिए इस दौरान लिये जा रहे फैसले भी ऐसे हैं जो दुनिया के इतियास में कभी देखने और सुनने को नहीं मिले। हमें मुश्किल स्थिती से बहार निकालेगा। साथ-साथ गरीबों के प्रती हमारी संवेदनाई और अधिक तीवर होनी चाहिए। हमारी मानवता का वास इस बात में है कि कहीं भेर भी कोई गरीब दुखी भूका न जराता है तो इस संकट की घड़ी में हम पहले उसका पेट भरेंगे। उसका जरूरत की चिंता करेंगे और यह हिंदुस्तान कर सकता है। यह हमारे संस्कार है, यह हमारी संस्कृत ही है। मेरे पैरे देशवासियों, आज हर भारतिय अपने जीवन की रक्षा के लिए घर में बंध है। लेकिन आने वाले समय में यही हिंदुस्तानी अपने देश के विकास के लिए सारी दिवारों को तोड़ कर आगे निकलेगा, देश को आगे ले जाएगा। आप अपने परिवार के साथ घर पर रहिए, सुरक्षित और सावधान रहिए। हमें यह जंग जीतना है, जरूर जीतेंगे। मन की बात के लिए फिर अगले मेहने मिलेंगे और तब तक इस संकटों को महत करने में हम सफल हो भी जाए। इसी एक कलपना के साथ, इसी एक शुपकामना के साथ आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद।